दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री anil deshmukh की wife arti deshmukh को लेकर कोर्ट की तरफ से एक बहुत ही बड़ा फैसला आया है। कोर्ट ने एक बहुत ही बड़ा झटका दिया है anil deshmukh की फैमिली को। जैसा कि आप सबको पता है कि anil deshmukh की wife arti deshmukh ने मुंबई हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल की थी और उनके द्वारा रिक्वेस्ट की गई थी कि ईडी के द्वारा जो 4.2 करोड़ रुपए की उनकी प्रॉपर्टी को सीज किया गया है उसको जो है वापस कर दिया जाए और उस पर जो है ईडी अपना फाइनल ऑर्डर पास ना करे, जिसको लेकर मुंबई हाईकोर्ट में फैसला सुनाया गया था। दो से तीन दिन पहले उस पर सुनवाई हुई थी और मुंबई हाईकोर्ट में उसमें फैसला सुनाते हुए ईडी के ऊपर रोक लगा दी थी कि वो जो है कोई भी फाइनल ऑर्डर इसमें पास ना करें। लेकिन उसके बाद ईडी की टीम भी मुंबई हाईकोर्ट पहुंची और उन्होंने एक याचिका दाखिल करते हुए शिकायत दर्ज की थी कि ईडी की टीम की बात सुने ही, सुने बिना ही मुंबई हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया, जिसको लेकर 10 तारीख को डेट दी गई थी कि 10 दिसंबर को इस केस पर सुनवाई होगी और ईडी की बात को भी सुना जाएगा। और अभी जो अपडेट आ रही है, बताया जा रहा है कि कल जो है इस केस पे सुनवाई भी हुई थी, जहां पर ईडी ने अपना पक्ष रखा, जिसके बाद मुंबई हाईकोर्ट ने फाइनल ऑर्डर पास किया है और उनके द्वारा बोला गया है कि ईडी को अब छूट है कि वो जो है 4.2 करोड़ रुपए की जो प्रॉपर्टी उन्होंने सीज की है उस पर अपनी तरफ से फाइनल ऑर्डर पास करें और उसको जो है पूरी तरह से जब्त कर लें, अब उसको रिटर्न करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मतलब कहीं ना कहीं से जो anil deshmukh की wife है उनको एक बहुत ही बड़ा झटका लगा है। उनकी तरफ से पूरी प्लान थी कि किसी भी तरह से 4.2 करोड़ रुपए की जो प्रॉपर्टी है वो वापस आ जाएगी मुंबई हाईकोर्ट में जब याचिका दाखिल करेंगी। लेकिन अब जो है मुंबई हाईकोर्ट ने भी परमिशन दे दी है ईडी को कि ईडी जो है इस पर फाइनल ऑर्डर पास करे और जो भी टर्म एंड कंडीशन के हिसाब से जो भी कार्रवाई होनी है उसको अपनी तरफ से पूरा करे। तो आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।